तुनेत्र न इसफिद्वेन्टक्राइं क्या की इस था हné डिखिग में स्किरिण जा बोख सेट्रिण ऑजपिढ़ Bailey को ऑब कर दोने पर हम्ट क्या नेरे डिखें गै Пेड–ए-टरी यह पता है उसलिए दीजिए न सफिस्टमी और जीटोर्फ नप के नहीं बी एक हカンタल Express यह conservation of energy का रूल है ना कि energy ना तो बनाई जा सकती और ना उसको destroy किया सकता it can only be change from one form to another यह चिरफ एक form से दूसरी form में change हो सकती है ना यह बनाई जा सकती ना यह destroy किया सकती the list of conversion of one form of energy into another is almost endless yes yes list बोट बढ़ी है means जब हम एक बल्ब यूज कर रहे हैं त्यूब लाइट यूज कर रहे हैं तो उसमें क्या थे रही हैं उसको एलेक्रिक energy दे रहे हैं बट और बोट और उक्षण में change हो रही है हमें वह लाइट दे रही है लाहिए लाइट नर्जी में change हो रही है प्लस हीट एंट एनर्जीम तो फें की बात करें वह तो यह तो इसम पास कर रहें आपको क्या रहें की तो इस तरह से यह हम बात करें करें तो एंडलेस्ट हमारे पास एक्जमपल हैं एनर्जी कानवर्जन नेटरीग। शेल्स में यर्क क्लासिक्ड सब्सक्राइब कैमिकल हने सब्सक्राइब से लेक्टरिक नेimeter г determsk फालन देता जो सेल होते हैं जो हमारी रिमॉट मेडलते हैं या फिर आप आपका इन्वर्टर होता है ठीक है उसमें भी केमिकल्स हूज होते हैं और वह हमें कहा देते हैं इलेक्रिसिटी दे रहा है इट वाज एन इटालियन साइंटिस्ट अलेक्सेंड्रो बॉल्टा हुग गे वस फॉस कि नाम के साइंटिस साइंटिस्ट यहें सोल्यक्या इस स stick आपके और रिखाया था किस्ता से धिक होती है और अन्यों को रिगार देग्या एक ऑगार देने के लिए इस इस क्या नाने पिणा दक झाल olan कर डिया सिल जतने सेट और वरO Señor जो जो हम ने यूज करना होता है जो हम जिस टाइप का हम पर्डूज करना चाहते हैं या लेक्ट्रिसिटी या कुछ भी लेक्ट्र प्लेटिंग वह सारी चीजे होते हैं उसके अकॉर्डिंग हम यह रोड्स और नोगेजन चूज करते हैं वन टूरोड्स और जिंग और कपर अर्ड इनें हम एलेक्ट्रोड बोलते हैं जिंक और जो कोपर हम इजिए जो रोड यूज करते हैं इने वह थे लेक्ट्रोड अ डीप इना solution of dilute sulphuric acid, sulphuric acid solution में यह दोनों रोड डिप की हुई है, it is these reactions that help us to get electric energy from the chemical energy, when we connect its two roads to a bulb using metal wires, current flows and the bulb lights up, क्या होता है, जब यह reaction होनी शुरू हो जाती है, तो chemicals है, chemicals के कांचो reaction होती है, वो एनर्जी वायर्स के थ्रूव बल्ब को ग्लो करने में help करती है, तो इससे हमें क्या पता चल जाता है, जो chemical energy है, it can convert it, converted into the electric energy, ठीक है, when we connect, the volatile cell therefore act as a source of electric current or electric energy, ठीक है, next chemical effects of electric current, जब हम एक electric current पांस करते हैं, तो उसका क्या chemical effect होता है, we now realize that chemical changes in a liquid can produce electric effect, हमें यहां से पता चल गया, कि जब एक liquid के अंदर changes होते हैं, chemical changes होते हैं, उससे electric current produce होता है, क्या, is the reverse also possible, क्या इसका opposite भी possible है, opposite मतलब, यदि हम electric current दें और वो chemical changes करें, क्या यह possible है, can an electric current passing through all liquid result in chemical changes, Michael Faraday, a well-known British experimental physicist, began his experiment on the process of electricity through liquids, तो जो Faraday knew another scientist थे, जिन्होंने इसके पर अपने experiments किये, he observed interesting changes, उन्होंने बढ़े अच्छे changes इसमें observe किये, current pass, उन्होंने क्या observe किए बटे, जब current pass कर रहे हैं, through an ionic solution, the resulting effect are known as the chemical effect of current, जो effect होते हैं, जो परभाव करता है, electric current का, that are called the chemical effects of current, Faraday called the phenomena resulting from the passes of electricity through liquids as electrolysis, तो उसने इस phenomena को इस परकरिया को क्या नाम दे दिया, electrolysis, देखो, electro means electricity, lysis means breakdown, when electricity is passed, जो आपका liquid होता है, वो किया अपने ions में तूट जाता है, so it is about the electrolysis, this is because it causes chemical changes within the electrolyte, okay, let us now perform activity to find out what kind of chemical changes, अब हमें activity करके देखते हैं कि किस तरह के changes उसमें होते हैं, यह क्या है, to demonstrate the electrolysis of water, जब हम electrolysis of water कर रहे हैं, water किसे बना हुआ है, H2O, H positive and OH negative, इन्होंने क्या लिया है, material required, क्या क्या चाहिए हमें एक बैटरी, इसे कहते हैं, बैटरी, आपको पाते हैं, यह positive and negative, यह एक cell कहलाता है, और जब two or more cell connect हो जाते हैं, then it is gold बैटरी, टू ग्रेफाइट पैंसल्स, जो आपकी simple एक पैंसल होती है, it is made up of ग्रेफाइट, अब बीकर, tap water, connecting wires and tap tape, ठीक है, ठीक है बटा, उसके अंदर hole कर देते हैं, टू और उसमें पैंसल को, उस hole के अंदर pencil को डाल देते हैं, उनसे वो hang हो जाती है, ठीक है, आधी उपर होगी, आधी नीचे होगी, जब इसमें क्या उप्जर्व किया गया गया, जब electricity पास की, तब हमने देखा कि इसके अंदर, क्या होगी, बबस बनने शुरू हो जाते हैं, ठीक है, यह देखो यह कहीं, ग्रेफाइट पैंसल है, यहां पर हमें बबस नजर आते हैं, इसका मतलब कि यहां पर कोई नजर बननी शुरू होगी, तो इसी से पता चल जाता है, क्योंकि हमने पानी लिया था, लिक्विर लिया था, और लिक्विर से क्या बन गई, गैस बन गई, तो इससे पता चलता है, कि जब electricity पास होई, तो कुछ ना कुछ chemical changes होई, तो इसी यह नहीं से हमें electrolysis का पता चलता है, शार्पने बहुत हैं, बहुत हैं पेंसल, फिल भीकर विद डैपटर, जो आपने पैंसल ली है, उसको दोनों तरफ से शार्प पर लो, देखो दिखा भी रखी है, ठीक है, में का सिंपल सर्कुट है इस इंपोर्टन तो में गूड कूंट नजर आ रहे हैं, वो नजर नहीं आएंगे, यूज़ पैस पीस ओफ काड़गोर्ड तो होड़ पैंसल इन वर्टिकल पोटिशर, प्लेस एक्सपोज टीप इन वोटर, एक्सपोज मतलब जो यह बाहर से दिखती होती है, ठीक है, ब्लैक ब्लैक, एंद प्लेस एक्सपोज such that tips are fully submerged but are not touching the bottom, इसके अंदर डूबी होने चाहिए, लिकिन bottom को touch नहीं करी होने चाहिए, ठीक है, we are using the two pencils as electrodes, तो जो यह हमने पैंसल यूज़ गई है, इनको हम क्या कहते है, electrodes कहते है, now wait for 3-4 minutes, 3-4 minutes सब जब हम बैटी, setup होगा, उसके बाद 3-4 मिनट के बाद बाद बवस न सब्सक्राइब नियर दा एलेक्रोड, चैंज तेकिंग प्लेस न दर टेप वाटर एक कामिकल चैंज, यह सकते हैं, ठीक है बिटा, इट वाज़ ब्रिटिस्ट चैमिस्ट विलियम निकॉल्सन, वू हैड शोर्ड देट, इव दा इलेक्रोड बर इमर्ज इन वाटर एंड सब्सक्राइब चैमिस्ट विलियम निकॉल्सन उन्होंने यह दिखाया कि जब इलेक्रोड इमर्ज मतलब डूबाया जाता है पानी में और एक सब्सक्राइब लगातार करण दिया जाता है तो बबस बनने लग जाते हैं ऑक्सिजन बबस और इलेक्ट्रोड कनेक्टिट त पाशिटिव टर्मिनल से कनेक्ट होता है ईससे हम बोलते है जो पॉजिटिव से कनेक्ट होता है इसंसे बोलते है जो बहुते है घ्य Till जो इंट्र कॉनmotion है दीशन के बस निकलती और जो दूसरा एम उसके शेपर क्यों होती हमी हाइड्ळगोज कैफोड़ पर डिपोजी हो इससे हम कह सकते हैं कि जब हम electricity पास करते हैं तो chemical changes होते हैं अब बात आती है कि जो chemical reaction तो होगी वो किसके पर करती है किसके पर डिपैंड करती है वो नमबर बन नेचर उदफ जो चीज़ हम यूज कर रहें नेचर उपने लेक्टोड की जो में इलेक्टोड से बने हुआ है किस चीज के बने हुए है नेचर एंड कंसंट्रेशन ऑफ तो सॉलूशन जो ने लिया है उसका नेचर कैसा है है बेसिक है नेचर कैसा है कंसंट्रेशन उसकी असलिए छुआ से वब इंप्रोड़े कितनी है इस चेज़ों भी डिपैंट करती है कि यह नेचर हुआ धोली चेज़ी यह लिए लिया है सेविए के लिया है सुलुशन दिया है सभाँ अफट्रीशन बिग्स प्रूमिन अब उनको क्या अफेक्ट पढ़ेगा हमें कैसे पता चलेगा कि chemical reaction होगी है number one metals may get deposit at the electrode surface जो माई electrodes हमने दिये हैं उनके उपर कोई दूसरा metal metal deposit हो जाता है number two gases जैसे अब हमने electrolysis of water में देखा उसमें hydrogen or oxygen gas बनी ठीक है तो यह सब चीजे होते हैं तो इसलिए metal एक metal पर दूसरे metal भी deposit हो जाता है change of color yes कई भर कहा है solution of color change हो जाता है ठीक है तो इस तीनों चीजों से हमें पता चलते हैं कि yes chemical reaction taking place next application application का मतलब है जो हमने यह फिनोमेना पढ़ा यह परकरिया पढ़ी यह हमारी डेली लाइफ में किस तरह से useful है क्या हमने इसका अप्लाई कि अपने डेली लाइफ में the chemical effects of current have some important scientific and industrial application इंडस्ट्रीज में भी यूज होता है और scientific level से भी इसको यूज किया जाता है नमबर वन extraction of metals from ore आप पढ़के आयों 7th class में ore on minerals ore on minerals के होते हैं धर्ती में मिलते हैं आपकी soil में मिलते हैं और इंसे हम अपना metal निकालते हैं that are called ore certain metals are extracted तो और के होते हैं impure होते हैं इंसे हमें pure metal निकालना होता है तो हम इस method की electrolysis की method से हम pure और impure matter को डाल देते हैं और pure metal एक electrode पर कठा हो जाते हैं और दूसरी electrode पर कठी हो जाते हैं impurities ठीक है certain metals are extracted from their hours by the process of electrolysis for example metals like aluminum sodium potassium calcium are extracted by this method तो कौनकों से material extract यूरते होते हैं इस method से aluminum sodium potassium calcium second application के बटा है electro refining of metals refining क्योंते हैं स्थ कर ना क्या हुता है refining聘् couple क्या होते हैं materials इंत् ook इंपयोर फोम में मिलते हैं उनको pure बनाने के लिए उसके electrolysis कर देते हैं it is a process of obtaining pure metal from the import one by the process of electrolysis for example in electro refining of copper मैं और क्यों हमें impure copper मिला है उसकर ने है तो उसकी एलेक्ररिफाइनिंग केसे करते है अब प्यूर और इज मेरो Enerdy जो कैसो नो की बना देते हैं एड जो टोब भूपर होता है वह यार可能 या जाता है ठीके तो धीरे धीरे उदर चली जाती है और प्यॉर तो如何 ह्मारा वींडो pare पडले यह देखेत नहीं थे डॉर के विंडोस के यहां वो पड़ी शाइन करते है उनके पर क्या है उनके पर होते हैं उनके परशादे पैट्छी परच यह एक पर्च परच पारच गहते हैं आपकete जीुकिस् Click तो इसलिए जो बॉर्षेक्टिंग के वो बड़ी कॉसली होती है तो क्या होती है जो दूसरी होती है उसके और कॉपर की प्रफ चड़ा देते हैं तो उसलिए जो एक्ट्र प्लेटिंग वो बड़ा यूज़ूल है प्रोसेस्ट दिपोजिटिंग अथिल लेर अनी डिजायड मैटल और अनाधर मैटिरियल बाइदा पैसस फिलेक्रिक कर्ण इस नोन अज एक्ट्रो प्लेट वी के दिखाई हुए वेटा इसमें क्या क्या हुआ यह देखो यह वही सेम होता है हमने बिकर लिया बॉक्स लिया प्लेट तो प्रोपर और शुक्त झाहिए और कॉपर चड़ानायार तो इसमें झाहिए क्या करे गी को पर नैगयरा चैहर चैर्या दिले कोपार की वियुक्स उप्लाट नेगटिफ और at니까 sulphur पाइं यह रिफ्ता रहा होता चैष अधिजा तो कि उपकाषादीट ईया चुर तो यह copper sulphate solution है यह टूट टूट के copper यहाँ deposit होता रहता है इस तरह से इनका circle चलता रहता और यह खत्म होती रहती है परत और इसके ओपर यह electrode इस zinc के ओपर बुरा copper चड़ जाता है तो इसे वह तो हम electroplating नेकिसे मता हाँ दिस दिपोजिशन ओन दे एलेक्ट्रोड हैपन कैसे हुआ यह तो अंदेस्टेंड इस त्रेश दफ्लो चार्ज तो हम चार्जिस आयंस का फ्लो देखने की कैसे हुआ वैन इलेक्टिक करण्टीज पांज थू दा हमास ओलूशन दफाल प्लस ओल इन दफ्लोशन डिशोषेट इन्टो कोपर अंड इंदीज आइन्स और प्री इंचे क्थोड गटेट इंटो इंटो कोपर एंटब अधोड और चाहिं कोपर में कन्वर्टिड ओजाते हैं और उसके पर डिपोजिट हो जाते हैं और उसके कोपर प्लेट से कोपर निकल रहा है तो यह उसके साथ कंबाइन होकर कोपर सुल्फेट बना देते हैं तू पॉपर सुल्फेट अगें दस कॉपर इफेक्टिवली रिमोड फॉंद एनोड दिपोजिटों दा कैथोड एनोड दिरे-दिरे कमोती चली जाएगी और दूसरी ज इस सम कंडिशन्स देट हैल्फिन गेटिंगा स्मूद एंड क्वाम डिपोजिट ड्यूरिंग इलेक्टो प्लेटिंग हमें क्या-क्या वात्तों का ध्यान रखना चाहिए लेक्टो प्लेटिंग प्रोसेस को अच्छा बनाने के लिए नमबर वन अर्टिकल टूब को प्लेटिंग करनी है जिसके वद दूसरी प्रद चड़ानी है शुर्ब लीम्र्दा कैथोड उसे हमेशा क्या थूड बनाना है ऊपर ने ने यह सब्सक्राइब और अब मेर बनाने जिसकै पर च्छार नियु और इसको बनाना जिसकी पर चाहनी है डह suburbs is made of that pure material विच जु इस जिस का हम ने अनोड बनाया है उसी कही कोई solution लेगे जिससे वह इलेक्टिवलाइड शो हो नेक्स्ट प्रैक्टिकल एप्लिकेशन्स या नीड कि क्यों जरूरत है हमें अब को बताया एक तो इसे हमें जो है चीपर रेट मिल जाते हैं ठीक है सस्ती चीजे मिल जाते हैं और सभी कम नहीं रहे जाता है हैं बड़े अच्छे दिखती हैं क्यों और यदि यहीं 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 आइरन के होती तो क्या हैं बदी सी नजर आती है तो इनकी चमक को बढ़ाने के दिए किसकी पर चड़ा है जाते हैं इनके उपर क्रोमियम और निकिल या तो क्रोमियम की या फिर निकिल की सिमिलर्ली आर्टिकल्स ऑफ बेस मैटल्स आर ओफन कॉटिड विद प्रीशेस मैटल्स तो मेक दैम लुक मोर अट्रेक्टिव इसलिए वादब वैस तो कॉमन मैटल के चिल लेकिन उनके पर ऐसे लगता है कि जैसे चांदी के गिलास हो इस तरह कि उनके पर कॉटिंग कर द आर्टिकल्स टावल रेल्स टीचर्ण गैस बर्नर्स वील रिम्स इन सब के पर कोटिंग होती है क्रोमियम दिपोजित नोट अनली प्रोवाइड आशाइनी सर्फेस बट अलसो है कोरोजन में भी हल्प करता है और बीर्टियर यदि कोई कई से टुट फूट गया तो इसके है वह में सस्ते मिल जाते हैं we know that some of the metals like gold silver platinum nickel and chromium are very expensive it would not be economical to make the whole object out of these metal कहियों कि मैं क्या होते इतनी इतना उनका इंकम नहीं होती कि वह पूरी की पूरी metal को इससे से बना सके मतलब पूरी गॉल्ड से ही पूरा बना ले तो वह सिंपल उसका पान ही चड़ा देते हैं मतलब उसकी परा चड़ा देते हैं असा लगता है वह गॉल्ड की है है एक नेक्स सांटिस्त है में मिककैले फैरेडे ऊंकी डिसकवरी क्या थी अ वेरी इंपोर्टेंट फिंपनोमना महाज इसकवर्ड इंटीन बाई मिकैले फैरेड़े अ, असी लिडर वेडिसकवरी इसकवरी थी इस फिरोमना इस हो ना व बेसिशन अब ब्रद्सकेल लेक् यहां पेरेडे नहीं होते तो इलेक्टिसिटी भी नहीं होती we have already studied in class 7th आपने class 7th में magnetic effect पड़ा एलेक्टिक बेल पड़ी थी ना आपने कि जब हम इलेक्टिक बेल एलेक्टिसिटी पर एस करते हैं करते हैं तो magnetic field बंजाता है और वह बैल कॉंटिनुज़ यूहमइर करती रहती है उसके चप्रेड़ रहता हिसा नियुक्ति ना करते हैं तो लिए नग्दिक खत्म हो जाता है और जो बैल है वह बजना बंद कर देती है ठीक है इस केन भी व्यूट अइस गनजवर्जन ओफ अप्लेक्टिक एनर्जी इन्टिक अनर्जी फेरेदेटी का इसका अफेक्टंच अर्फेक्ट नुए था उसमें क्या था में फ्यूंगे एकने थी कर्वाई उसको और इसक्छा इनर्जी पॉड्यूस कर वाई ठीक है तो इन्होंने एक स्लेंट्रिकल पाइप ले लिया आयरन का एंड विंड लाज नेमर ऑफ तंस और वैल इंसुलेटेटि इसके अपर देखो यह कॉपर वायर की तंस चड़ा दिया कॉईल कर भी इसके अपर प्लीन देखो प्लीन किया और उससे यह क्या करा है बल ब्लो रहा है त मेंगनेट्य तब्लो ट्रुपाइन की थार प्रप्रोर्पर्टि यह मेंगनेटिक थींग को अपर फिंचते हैं आयरन प्रॉमयम निके इन सब तीजों को अपरी तरह एक करता है तो यह क्या है यह आइन का यूज के हम ने इसको अलग करेगा तो महाँ पर अरूंटल यहा और पर शम्रम आप शेयर हो गए और अपर आपर एक्तिय प्रॉचित लिए ठीक है तो देखो तेक तो थेको तो तेक रोंग बार मांगनेट और अच्छाक पर कि अधे पाइट और जिए तो डूरल लेके जा रहे हैं तो फिक है जाए मिध्या थिक्ट टॉर लेके जा रहे है जा सब्सक्राइब या वह स्टॉप हो गया मेंने को हमने इसमें जादी पोल चेंज कर दीकिन मुश्य चैंज लार्या तो बंच वह स्टॉप होुए है College of Electromagnetic Induction, the PHENOMENA in which electric current can be generated by a Changing Magnetic Field , Electro-Magnetic Induction, Electricity will be produced . जब Magnetic Field को Change , Electricity will be produced , than the PHENOMENA is called Electromagnetic induction . The discovery and understanding of the PHENOMENA of Electromagnetic Induction is based on a series of experiments carried out by Faraday and Henry. जो यह हमारे हमारे पास रिजल्ट आ गया कि पर्डूज होगी वह एक दिन में नहीं पर्डूज होती है जो पूर्थ लंबे टाइम के बाद वह सक्सेस होते हैं येस फिर वह कंख्लूड कर सकते हैं येस दिस केंड भी हैपन तो कौनकों से साइंटिस थे वह फैरेडे एंड हैं दिस देर एक्स्पेरिमेंटर अब्सर्वेशन कें बिसम्ट जो नों ने अव्जार पिया वह यह बताया गया है बैनेवर देर इस ए रिलेटिव मोशन बिट्विन अ मैंगनेट और कोयल के बीच में मोशन होगा बैट इस पार्ट ओव एलेक्रिक करंट पकरंट फ्लों और करनषट स्टोफे और मैंगनेट ओर क्ट करनषच हों यह पनाैइव५रों थे स्टोफें मैंगनेट और क्रेंड रेस्ट हो जाती हैं स्टॉप हो जाती हैं मुवह और भारना देते हैं तो कोनल नहीं होता जबल सब्सक्ना श्याहर बित् toplu होगा बीट्विन जब्सक्त अब फास्ट मुमेंट होगी उतना ज्यादा करन्ट ग्लोगेंगा। The phenomenon of the electromagnetic induction forms the underlying principle of all modern day generates and transformers. जितने भी अब हमारे generators और transformer हैं वो इसी formula के इसी principle पर बेज़ हैं. Electromagnetic induction पर ही वो बेज़ है. The generator helps us to convert mechanical energy. The generator में हम क्या करते हैं उसको घुमाते हैं हैंडल को और वो electric energy में convert हो जाते हैं. Today's civilization earns huge progress to a very great extent to the discovery of this phenomenon of electromagnetic. देरे देरे और भी changes होते हैं आजकल manual भी नहीं रहे जनेरेटर अपने आप ही वो आटोमेटिक चल जाते हैं. इस तरह से शुरुआत थोड़ी सी हो जाती है तो उस पर और ज्यादा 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 achievements होने लग जाती हैं. और science से क्या होता है फिर हम और ज्यादा अच्छी प्लबधी पाल लगती हैं. ओगी वीटां?